तो स्वागत है आप लोगों का एक और नई एनालिसिस वीडियो में। तो आज बात कर लेते हैं कि कल के दिन निफ्टी एंड बैंक निफ्टी कहां पर कामकाज कर सकती है। तो सबसे पहले निफ्टी पर बात करते हैं। तो निफ्टी के लिए जैसा कि मैंने कल को ही कहा था, निफ्टी बुलिश रहने वाली है और मैं बुलिश ट्रेड लेने के लिए ही ज़्यादा फेवरेबल रहूँगा। और देखिए आज निफ्टी ने कितना अच्छा मोमेंटम दिया है, कितना अच्छा मूव दिया ऊपर की तरफ और एक अच्छा बुलिश कैंडल यहाँ पर बनाकर क्लोज हुई है। जो मैंने टारगेट सेट करे थे मार्केट ने उसको भी ब्रेक करके थोड़ी ऊपर जाकर क्लोजिंग दी है। तो ये एक अच्छा मोमेंटम मुझे देखने को मिल रहा है, बुलिश मोमेंटम जो है अप ट्रेंड के लिए। अब देखिए, लेकिन उसके साथ एक और बात, कल निफ्टी एंड बैंक निफ्टी की दोनों की ही एक्सपायरी है, वो भी मंथली एक्सपायरी। तो वन साइडेड मूव आपको देखने को बहुत ईजिली कल को देख मिल सकता है, चाहे वो अप ट्रेंड के लिए हो चाहे वो डाउन ट्रेंड के लिए हो। तो मैं बेसिकली ये सोचकर कल ट्रेड नहीं करने वाला हूँ या लेने वाला नहीं हूँ कि मार्केट में अभी अप साइड का मोमेंटम कंटिन्यू चल रहा है, क्योंकि देखिए मंथली एक्सपायरी के दिन जिस साइड का भी मोमेंटम रह जाता है एक घंटे दो घंटे के लिए, ज़्यादातर चांसेस यही रहते हैं कि मार्केट उसी साइड कंटिन्यू रह जाती है पूरे दिन के लिए। तो देखिए अब एक चीज़ जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है कि ऊपर जो हमें रेजिस्टेंस कौन सा निफ्टी को देखने को मिल रहा है, जो नियरेस्ट रेजिस्टेंस है वो देखिए ये वाला लेवल है। ये वाला लेवल अगर आप देखो तो ये है ऊपर के लिए एक नियरेस्ट रेजिस्टेंस, यहाँ पर मार्केट आकर रेजिस्टेंस खा सकते हैं। तो ये लेवल हमारे लिए कौन सी है, तो ये लेवल है twenty thousand two twenty eight की लेवल है। यहाँ तक अगर मार्केट आती है, चाहे वो गैप अप खुलकर आए या गैप डाउन खुलकर आए या फ्लैट ओपनिंग होकर आए, यहाँ पर मार्केट को रिजेक्शन मिल सकता है, क्योंकि देखिए प्रीवियसली मार्केट यहीं से रिजेक्शन खाकर नीचे की तरफ गई थी और अब ये फर्स्ट टाइम इस लेवल तक आ रही है। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा चांसेस है कि मार्केट को फिर से रिजेक्शन मिलेगा या मार्केट थोड़ी देर कम से कम रुकेगी। यहाँ इसे ऊपर ब्रेक करना अभी फिलहाल के लिए पॉसिबल नहीं दिख रहा है। तो अगर मार्केट फ्लैट खुलती है तो एक अच्छा खासा हमें मूव ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है और कम से कम ये 120-22 पॉइंट का मूव रहेगा ऊपर के लिए, जहां तक मैं प्लान करूंगा। साथ ही दूसरी जो बात है, अगर मार्केट गैप डाउन भी खुलती है और आज का जो हाई है, आज का जो स्विंग हाई है उसे ब्रेक कर जाती है फर्स्ट 15 मिनट की कैंडल और क्लोजिंग दे देती है, तो भी मार्केट में अप ट्रेंड ही आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। नीचे का अगर मैं बात करूं तो कुछ खास इंटरेस्टेड मैं निफ्टी के लिए नीचे के लिए हूं नहीं, लेकिन फिर भी अगर बात करूं तो ये वाला जो लेवल है, ये वाला लेवल एक हमारा सपोर्ट का काम करेगा और ये लेवल है 20,052 का ये लेवल है लगभग। ये अगर एक 15 मिनट का कैंडल ब्रेक करके इस तरह से ब्रेक करके नीचे की तरफ क्लोजिंग दे देता है एक 15 मिनट का कैंडल, तो चांसेस रहेंगे थोड़ी मोड़ी क्वांटिटी के साथ मैं प्लान कर सकता हूं इस लेवल तक की ट्रेडिंग करने को, यानी कि 20,000 तक की लेवल की ट्रेडिंग करने को। तो बहुत ज़्यादा मोमेंटम या बहुत ज़्यादा पॉइंट्स तो नहीं है नीचे के लिए, लेकिन जो भी है छोटे मोटे पॉइंट्स नीचे के लिए देखने को मिल सकते हैं अगर ये लेवल ब्रेक होती है तो। और अगर मार्केट इस लेवल पर आकर सपोर्ट लेन बनाने की कोशिश करती है तो भी मार्केट में ऊपर तरफ ही जाने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि हो सकता है मार्केट यहाँ से कहीं भी ओपन होती है और आती है इस पर सपोर्ट लेने की कोशिश करे, तो यहाँ पर अगर सपोर्ट बनाने की कोशिश करती है तो भी अपसाइड मोमेंटम ही बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि मार्केट बहुत बुलिश है। तो बुलिश मोमेंटम के लिए ही अगर मैं प्लान करूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन जैसा कि मैंने कहा मंथली एक्सपायरी भी है, तो अगर फर्स्ट मोमेंटम फर्स्ट एक घंटा डेढ़ घंटा मार्केट इसे नीचे ब्रेक करके नीचे की तरफ आ जाती है तो एक अच्छा मोमेंटम नीचे की तरफ दे सकती है, तो उसके लिए मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा। लास्ट के टाइम में हो सकता है एक हीरो जीरो ट्रेड मैं प्लान करूँ, बट ओवरऑल के लिए मैं कोई बड़ा ट्रेड लेने के लिए पुट साइड के लिए बिल्कुल भी इंटरेस्टेड कल के लिए नहीं रहूँगा। तो ये हो गई बात निफ्टी की। अब चलते हैं बैंक निफ्टी की तरफ। बैंक निफ्टी में सबसे पहली बात जो मैंने कल प्लान करी थी, हम लोगों ने जिस तरह से कल प्लान करा था उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल मार्केट ने बिहेव करा। मैंने कल क्या कहा था, अगर आप लोग वीडियो को कल की जाकर देख सको तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको बहुत कुछ समझने को मिलेगा। कल मैंने क्लियरली कहा था कि मार्केट अगर 50 मूविंग एवरेज के ऊपर ओपन होती है, ये जो हमारा मूविंग एवरेज है रेड लाइन, ये है 50 का मूविंग एवरेज, अगर इसके ऊपर मार्केट ओपन होती है तो कोशिश करेगी एक बार आकर इस पर सपोर्ट बनाने की। अगर वो सपोर्ट बना लेती है तो एक अच्छा अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। और मैंने टारगेट दिए थे ये वाले लेवल्स, ये जो लेवल्स थे इस पर मैंने कल के लिए टारगेट दी थी। ये लेवल्स थी forty four thousand four hundred something का ये लेवल था और यहाँ तक कि मैंने टारगेट प्रोवाइड करी थी। और देखिए आज सेम वैसा ही देखने को मिला, मार्केट इस 50 मूविंग एवरेज के ऊपर ही ओपन होती है, मार्केट आती है और कोशिश करती है इस पर सपोर्ट बनाने की। और देखिए फिर सपोर्ट इतना अच्छा बनाती है कि वन डे का जो एक कैंडल क्लोज होता है कितना अच्छा एक बुलिश कैंडल, आप देखो पिछले कितने दिन बाद इतना बड़ा एक बुलिश कैंडल आपको देखने को मिल रहा है बैंक निफ्टी में। तो ये बिल्कुल उस तरह से ही काम करी जिस तरह से हम लोगों ने प्लान करा था। और हमारा जो लेवल था जहां पर मार्केट को रिजेक्शन फेस कर सकती थी, रेजिस्टेंस फेस कर सकती थी, ये वाला लेवल, मार्केट ने इस लेवल को भी ऊपर की तरफ ब्रेक करके क्लोजिंग दी है। तो ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि अब बैंक निफ्टी जो है वो कंटिन्यू कर सकती है अपना बुलिश मोमेंटम। तो अब बात कर लेते हैं कल के लिए क्या हो सकता है। तो ये लेवल सबसे पहले आप लोग नोट कर लीजिए, ये है 44,437 का लेवल लगभग। तो यहाँ पर हमारे लिए एक सपोर्ट है मार्केट का, अभी रिसेंट सपोर्ट ये लेवल रहेगा। अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन होती है, यहाँ कहीं फ्लैट ओपन होती है या थोड़ा मोड़ा गैप डाउन ओपन होती है, तो यहाँ पर आकर वो सपोर्ट बनाने की कोशिश करेगी। और ये अगर सपोर्ट हमारा ब्रेक हो जाता है, एक 15 मिनट का कैंडल इस तरह से नीचे ब्रेक करके क्लोजिंग दे देता है, तो मार्केट फिर अग्रसर हो जाएगी इस वाले मूविंग एवरेज की तरफ। ये जो मूविंग एवरेज जहां भी कल चलता रहेगा, मार्केट इसके लिए पूरी तरह से कोशिश करेगी इस तक पहुंचने की। लेकिन मैं कल के लिए पुट साइड इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा, जैसा कि मैंने कहा निफ्टी में भी नहीं रहूंगा एंड बैंक निफ्टी में भी पुट साइड इंटरेस्टेड बिल्कुल नहीं रहूंगा। मार्केट फ्लैट ओपन होकर या फिर गैप डाउन ओपन होकर आती है और यहाँ पर सपोर्ट बनाकर ऊपर निकलने की कोशिश करती है, तो मैं कॉल साइड ही ज़्यादा इंटरेस्टेड रहूंगा। और कॉल साइड के लिए जो फर्स्ट रेजिस्टेंस या फिर फर्स्ट टारगेट हम मैं सोच सकता हूँ वो होने वाला है ये वाला लेवल। ये देखिए ये वाला लेवल हमारा फर्स्ट टारगेट होने वाला है, जो है लगभग 44,750 का लेवल। 44,750 का ये लेवल है। यहाँ तक मार्केट के आने के चांसेस बन रहे हैं कल के लिए। और ये लेवल भी अगर ब्रेक होता है, एक 15 मिनट का कैंडल से ब्रेक करता है, तो अगला लेवल जो मार्केट फेस कर सकती है बिल्कुल ईजिली वो रहेगा 40।
फाइव थाउजेंड का लेवल, फोर्टी फाइव थाउजेंड का लेवल अगला मार्केट यहाँ तक टारगेट अपना बनाएगी। तो चाहे फ्लैट खुले, चाहे थोड़ा गैप अप खुले या गैप डाउन खुले, मैं कॉल साइड के लिए फोकस रहूंगा। लेकिन हाँ, गैप डाउन के, सॉरी, गैप अप के केस में अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप अप खुल जाती है और ये जो हमारा ये लेवल है यहाँ के आसपास कहीं खुल जाती है, forty four thousand seven fifty जो हमारा फर्स्ट टारगेट है यहाँ के आसपास खुल जाती है, तो मैं एक डिप आने का वेट करूँगा, मार्केट को एक सपोर्ट लेने का वेट करूँगा, चाहे वो आज की, आज का जो कैंडल का हाई था वहाँ पर आकर सपोर्ट ले या फिर उसे ब्रेक करके नीचे आकर इस लेवल पर सपोर्ट बनाए, इस लेवल पर अगर सपोर्ट बनाए तो जहां भी सपोर्ट बनाए मैं कॉल साइड के लिए ज़्यादा फोकस्ड रहूंगा। सपोर्ट मेरा ब्रेक होता है, मैं पुट साइड के लिए बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा। तो ये थी मेरी आज की analysis Nifty and bank Nifty के लिए। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा एंड कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह के एनालिसिस एंड ट्रेडिंग आइडियाज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए be positive, be profitable and trade करते रहिए।